हेलो दोस्तों, welcome to intelligent math channel. आज के इस वीडियो में IIT JAM 2024 question number 4 को सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने से पहले क्वेश्चन को एक बार रीड आउट कर लेते हैं। Let F be the family of curves given by x square plus two h x y plus y square equals to one, जहाँ पर h माइनस वन से वन के बीच में लाई है। Then the differential equation for the family of orthogonal trajectories of F is. तो हमें ये जो एफ फैमिली ऑफ कर्व है उसका ऑर्थोगोनल ट्राइजेक्टरी फाइंड करना है, जो इन चारों ऑप्शन में से किसी भी एक ऑप्शन के साथ मैच होगा। तो आइए देखते हैं कैसे ऑर्थोगोनल ट्राइजेक्टरी फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले जो गिवन इक्वेशन है उसको एक बार लिख दिया, x square plus two h x y plus y square equals to one. अब क्या करेंगे, इस इक्वेशन को x के रिस्पेक्ट में एक बार डेरिवेटिव करेंगे तो हमारा जो अल्टीमेट इक्वेशन बनेगा two x plus two h y, क्योंकि इस टर्म को यू बी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे। Two x plus two h y plus two h x into d y by d x plus two y into d y by d x equals to zero. अब क्या करेंगे, इन दोनों टर्म में से h को कॉमन ले लेंगे तो x plus h into y plus x into d y by d x plus y into d y by d x. Also जो पूरा इक्वेशन है उस पूरा इक्वेशन से दो को कॉमन लेके हम निकाल देंगे। नेक्स्ट हमारा जो काम होगा इस h को निकालने के लिए, तो इस h को हम निकालेंगे इस इक्वेशन के मदद से। तो इधर हम h को निकाल लेंगे और देन देन ये h को सब्सटीट्यूट कर देंगे इस इक्वेशन में। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा h हो जाएगा one minus x square minus y square by two x y. Now इस h को सब्सटीट्यूट कर देंगे इस इक्वेशन में। आफ्टर सब्सटीट्यूटिंग जो हमारा इक्वेशन बनेगा x plus one minus x square minus y square by two x y into y plus x into d y by d x plus y into d y by d x equals to zero. अब इस टर्म को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे। आफ्टर मल्टीप्लाइंग हमारा जो y से y कैंसिल आउट हो जाएगा और इधर x से x कैंसिल आउट हो जाएगा। तो अल्टीमेट टर्म बनेगा x plus one minus x square minus y square by two x plus one minus x square minus y square by two y into d y by d x plus y into d y by d x equals to zero. अब क्या करेंगे, इन दोनों टर्म से d y by d x को कॉमन ले लेंगे एंड हमें ऑर्थोगोनल ट्राइजेक्टरी निकालने के लिए simply d y by d x के प्लेस में हम minus d x by d y को सब्सटीट्यूट करेंगे। सो हमारा अल्टीमेट Differential Equation हो जाएगा x plus one minus x square minus y square by two x plus one minus x square minus y square by two y plus y into d y by d x, और इस d y by d x के प्लेस में हम सब्सटीट्यूट कर देंगे minus d x by d y. So after substituting जो हमारा टर्म बचेगा x plus one minus x square minus y square by two x plus one minus x square minus y square by two y plus y into minus of d x by d y equals to zero.
अब क्या करेंगे, इसमें से हम 2x को एलसीएम करके इस टर्म को सिंप्लीफाई करेंगे एंड सिमिलरली इसको भी सिंप्लीफाई करेंगे। सो आफ्टर सिंप्लीफिकेशन हमारा जो टर्म बन जाएगा dx by dy into one minus x square plus y square by two y equals to one plus x square minus y square by two x. अब क्या करेंगे, इस टर्म को सिंपली इधर डिवाइड कर देंगे। So after division one plus x square minus y square by two x into two y by one minus x square plus y square, two से टू अल्टीमेटली कैंसिल आउट हो जाएगा और ये जो y है ये y इस टर्म के साथ पूरा मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये जो x है ये x पूरा इस टर्म के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो आफ्टर मल्टीप्लीकेशन जो टर्म बचेगा y plus x square y minus y cube by x minus x cube plus x y square equals to d x by d y. अब हमें क्या करना है, ये d x by d y को सिंपली रेसिप्रोकल ले लेंगे तो हमारा टर्म हो जाएगा d y by d x equals to x minus x cube plus x y square divisible by y plus x square y minus y cube. So simply इस टर्म को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो अल्टीमेट टर्म बन जाएगा x square y minus y cube plus y into d y by d x minus इस टर्म को माइनस करके इधर लेके जाएंगे तो minus x y square minus x cube plus x equals to zero. तो this is the orthogonal trajectories of the differential equation of the family of curve of A. तो आइए देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। तो अगर आप गौर से देखेंगे तो option A is the correct answer, बाकी B, C and D is not the correct answer. So thanks for watching.